तो फ्रेंड्स, समर सीज़न स्टार्ट हो गया है, गर्मी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तो काफ़ी भाई इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं कि अब गर्मी के मौसम में हम अपने बर्ड से ब्रीड लें या नहीं। बहुत से भाई ऐसे हैं जो अभी बर्ड लेकर आए हैं, उनके यहाँ पेयरिंग वगैरह हो गई है, तो अब उनको ब्रीड लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो वो ये सोचकर कंफ्यूज हैं। और कुछ भाइयों के यहाँ पर ब्रीड हो चुकी है तो वो ये सोचकर कंफ्यूज हैं कि अब हमें आगे सेकंड क्लच या थर्ड क्लच लें या बंद कर दें, गर्मी के मौसम में बिल्कुल ब्रीड लें या नहीं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि इस गर्मी के मौसम में आप अपने बर्ड से ब्रीड लें या नहीं, और अगर लेनी चाहिए तो किस तरह से आपको अपने budgies parrot से ब्रीड लेनी चाहिए। तो दोस्तों, चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को कर दीजिएगा ऑन। तो देखिए फ्रेंड्स, budgies parrot जो होते हैं ये नॉर्मली पूरे साल भर ब्रीड करते हैं, पूरे साल भर ब्रीड करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम उनसे पूरे साल ही ब्रीड लेते रहें। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए और हम करते भी नहीं हैं। हम लोग जो हैं सितंबर के महीने में मटकियाँ लगाते हैं और लगभग मार्च अप्रैल तक ही ब्रीड लेते हैं और उसके बाद ब्रीड लेना बंद कर देते हैं। चार महीने का लगभग रेस्ट देते हैं अपने budgies parrot को, क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और गर्मी के मौसम में budgies parrot से बिल्कुल ब्रीड नहीं लेनी चाहिए। उसका रीज़न ये है दोस्तों कि फ़ीमेल जो होती है जब वो अंडों के ऊपर बैठती है तो वो भूखी प्यासी अंदर बैठी रहती है, मटकियों के अंदर काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो जाती है दोस्तों, उससे जो है फ़ीमेल की हेल्थ ख़राब होती है। फ़ीमेल जो है कभी-कभी इस गर्मी की वजह से बहुत बुरी तरह से बीमार हो जाती है या फिर मर भी जाती है। तो गर्मी के मौसम में फ़ीमेल को भी नुकसान है और जो बच्चे वगैरह निकलते हैं उनको ज़्यादातर गर्मी के मौसम में देखा गया है मोशन वगैरह की प्रॉब्लम होती है और मोशन से बच्चे मर जाते हैं और बच्चों की हेल्थ वगैरह भी अच्छी नहीं रहती है ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो। तो हमें इस समर के महीने में, गर्मियों के सीज़न में अपने बर्ड से ब्रीड नहीं लेनी चाहिए बिल्कुल भी। कोशिश यही करनी चाहिए कि हम अपने बर्ड से ब्रीड ना लें, उनको गर्मियों में रेस्ट दें और सर्दियों में ही उनसे ब्रीड लें। तो लेकिन दोस्तों, कुछ भाइयों के यहाँ ऐसा होता है कि मान लीजिए वो अभी बर्ड लेकर आए हैं, उनके यहाँ पेयरिंग वगैरह हुई है, अभी फीमेल ने मटकी में जाना स्टार्ट करा तो अभी गर्मी स्टार्ट हो गई, तो भाई कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि भाई अब क्या करें यार, अगर हमने मटकी वगैरह हटा दी तो हमारे बर्ड डिस्टर्ब होके कहीं ब्रीड से हट ना जाएं, कहीं वो ब्रीडिंग करना ही ना छोड़ दें। तो भाई कंफ्यूज होते हैं। तो देखिए भाई, गर्मी के मौसम में अगर आप अपने बर्ड से ब्रीड लेना चाहते हैं तो भाई आप उनको टेम्परेचर मेंटेन करके दें। पहले तो उन भाइयों के यहाँ जिनके यहाँ पर ब्रीड वगैरह हो गई है, चाहे एक क्लच या दो क्लच हो चुके हैं, तो वो बिल्कुल ब्रीड अब ना लें गर्मी के मौसम में। आगे चल के इस क्लच को कंप्लीट करने के बाद अप्रैल तक ब्रीड लेनी है तो ले सकते हैं। उसके बाद जब मई जून जुलाई का महीना आता है उसमें बिल्कुल भी ब्रीड ना लें। लेकिन कुछ भाई ऐसे हैं जिनके अभी बर्ड ने ब्रीड नहीं की है और उनके यहाँ पर पेयरिंग वगैरह हो गई है, तो उनको लगता है कि अगर वो मटकी हटाते हैं तो बर्ड डिस्टर्ब ना हो जाएं, तो उनको ब्रीड ले सकते हैं। लेकिन उसको लेने का तरीका यही है कि आपको टेम्परेचर मेंटेन करके रखना होगा, कूलर वगैरह लगाना होगा अपने birds के लिए, वेंटिलेशन का ख्याल रखना होगा। तो अगर आप टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, आप जो है ज़्यादा गर्मी नहीं रखेंगे केज और कॉलोनी के अंदर, वेंटिलेशन का ख्याल रखेंगे तो आप ले सकते हैं ब्रीड। अगर आपके यहाँ पर कभी ब्रीड नहीं हुई है तो आप ले सकते हैं गर्मी के मौसम में भी ब्रीड। लेकिन अगर आपके यहाँ पहले से ब्रीड हो रही है तो अब आप गर्मी के मौसम में बिल्कुल ब्रीड ना लें, रेस्ट दे दें अपने birds को। अभी मार्च और अप्रैल तक आप बिल्कुल ब्रीड ले सकते हैं। उसके बाद जो है मई जून जुलाई ये तीन महीने आपको बिल्कुल रेस्ट देना होगा अपने बर्ड को। और जो भाई अगर ब्रीड लेना चाहते हैं तो भाई आपको टेम्परेचर मेंटेन करके रखना होगा, चाहे आप कूलर चलाकर मेंटेन करें या एसी से मेंटेन करें या फिर जो है आप जो है वेंटिलेशन का ख्याल करें, जैसा भी करके आप कर रहे हैं तो उससे आप तभी ब्रीड लेते हैं। तो दोस्तों गर्मी के मौसम में हालांकि ब्रीड बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए, बर्ड की सेहत भी ख़राब होती है, चिक्स वगैरह की भी हेल्थ अच्छी नहीं होती है, चिक्स वगैरह भी मरते हैं, मोशन वगैरह की प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है बच्चों को। तो गर्मी का सीज़न तो हमें अवॉइड ही करना चाहिए ब्रीड लेने के बारे में, बस अपने birds को रेस्ट वगैरह देना चाहिए, अच्छी डाइट वगैरह दें, उनकी केयर करते रहें, इंतज़ार करें आने वाले ब्रीडिंग सीज़न का, तब हमको जो है उनसे ब्रीड लेनी चाहिए। तो अभी फ़िलहाल जो है ब्रीड ले सकते हैं। अगर आपके यहाँ पर पेयरिंग वगैरह हो रही है, फीमेल मटकी में जा रही है तो एक क्लच आप अभी ले सकते हैं। अभी टाइम है अगले महीने तक का ब्रीड लेने का, तो अगले महीने तक आप ब्रीड ले सकते हैं। तो दोस्तों एक video मैं इस टॉपिक पर भी बनाऊंगा नेक्स्ट video जल्दी ही कि जो है birds के लिए धूप कितनी ज़रूरी है, अगर धूप budgies parrot को नहीं लगती है तो क्या budgies parrot ब्रीडिंग नहीं करेंगे। तो ये भी एक इन्फॉर्मेटिव video होगी आप लोगों के लिए, इंतज़ार करिएगा, नेक्स्ट video इस टॉपिक पर भी आएगी। तो दोस्तों आप लोग जो हैं अपने birds की अच्छे से गर्मी के मौसम में केयर करा करें, अपने birds को जो है पानी वगैरह चेंज करते रहा करें, क्योंकि पानी वगैरह अगर गंदा रहता है गर्मी के मौसम में तो जो है मोशन वगैरह की प्रॉब्लम होती है birds को। तो आप मिट्टी के बर्तन में साफ़ पानी रखा करें, सुबह शाम पानी चेंज करें और अपने birds को जो है अब गर्म जो है तासीर के जो भी सीड हैं वो कम कर दें और अपने birds को जो है आप ठंडी चीज़ें खिलाएं। और ध्यान रखें सर्दी के इस गर्मी के मौसम में कि आपके birds जो हैं ज़्यादा गर्मी ना लगे आपके birds को, कोशिश करें उनको ठंडा रखने की किसी भी तरह से जो भी आप कर सकते हैं उनको प्रोवाइड कराएं, चाहे वो कूलर है, चाहे वो आप स्प्रे करें ठंडे पानी से, वेंटिलेशन के जंगले ओपन करें, जैसे भी करना है तो गर्मी के मौसम में अच्छे से ख्याल रखें अपने birds का। तो ठीक है दोस्तों, ये थी आज की video. वीडियो कर लीजिएगा लाइक, इजाज़त दीजिए, Okay, good bye.